हाई गाइस विल्कम बैक तो माई यूटूब चैनल एरगन काट आज मैं आपको दिखाऊं ग्लॉक का जेनरेशन 5 पहले आपको इसकी स्पेसिफिकेशन बदा देता हूं 12 ग्रम स्योटो स्लेंडर सी चलता है 3 जूल की इसकी इनर्जी होती है स्टील बीबी यह बीबी वर्जन है ग्लॉक जरेंशन 5 जो है वो स्टील बीबी चलते हैं उसकी इसकी सेमी आटो स्मूद बैरल डबल अंच सिंगल आक्षिन आपको दोनों ही सकनते मिल जाते हैं जो इसकी लेंध है डाट इस 202 mm और जो इसका वेट है आपको इसकी अन्बॉक्स करके दिखाता हूं इसका यूजर मैनोल है अब भी अगर आशको पर्चेस करते हो इसको जरूर पढ़े यूज करने से पहले एक और बॉक्स में आता है यह ठीकिये ग्लॉक्स 17 जेनेरेशन फाइफ यह देखिए यह भी सारा स्लाइड जो से सारी मेटल है यह इसकी इंडिकेशन है जो पीछा के रूख गया तो अभी इसकी मैजीन ने वो खा लिया है इसके बोक्स के अंदर इसके एलंकी दी गई होती है गाषा यह देखिए इसकी आपको यहां मिलेगी इसके बॉक्स के नीचे कर दिये काफी अच्छी बनाएगे इसका जो आपने इसके अंदर चेंज कर रहा है इन्होंने लिंकी के अंदर इसके बटन होता है इसलेंडर टाइट करने के लिए आपको अगे पुछ करना पड़ेगा आप इसको जैसे इसलेंडर में लगाया है आप इसको यह अगे टाइट कर देंगे यह देखिए यह ब्लू बैक होता है काफी अच्छा प्रेश्र लग रहा है इसका भी विए अगर आप हमारी साइट से यह पर्चेश कर सकते हैं यह प्रोड़क्ट तो मैं आपको जो यह बीबी है आपको फ्यू अफको इसके साथ बेजेंगे देखिए यह बटन है आप कुछ को नीचे पुछ करना पड़ेगा यह लॉक हो चुका है कि देखिए अब हम दूसर बीबी लेंगे मैं टोटल फोर बीबी लोड करूँ है इसके अंदर वैसे इसकी जो कपैस्टी है वह 18 डाउंस की है यह देखिए जो आप इसको जो लॉक किया तो हमने मैगजिन के बटन को आप इसको हम धीरे से आप उपर इसको रिलीज करेंगे यह देखिए अब यह फोर बीबी हैं मैं फाय करूँ है यह देखिए फोर्थ बीबी चलते सारी जो इसकी स्लाइड है वह पीछे रूख गी है यह इंडिकेशन है कि आपका जो मैगजिन है वह खाली हो चुकी है यह देखिए यह खाली है इसके अंतर कोई बीबी नहीं बहुत ही अच्छा प्रेशर है इसका गाइस अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आईए दिन डू लाइट वीडियो और दू सब्स्राइब टू माई यूटूब चैनल ताकि जो भी हमारी हम नए वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिक्रेशन मिलते रहें थांक यू यूब बहुत